एक बार शनिदेव आकाश में विचरण कर रहे थे कि सामने से पांच पांडव और द्रौपदी दिखाई दी। शनिदेव ने सोचा कि क्यों ना इनकी परीक्षा ली जाए। रास्ते में शनिदेव ने एक मायावी महल तैयार किया जो बहुत ही सुंदर था। भीम ने कहा युधिष्ठिर से कि मैं ये महल देखना चाहूँगा और भीम चला गया। भीम ने महल के अंदर जाकर दरबार से प्रार्थना की कि मैं ये महल देखना चाहता हूँ। शनिदेव ने कहा, ठीक है, इस महल के चार कोने हैं, उनमें से एक कोना देख सकते हो। भीम चला गया। वहां उसने देखा कि तरह तरह के पक्षी घूम रहे हैं और एक बड़ा कुआं है। उस कुएं के आसपास दो छोटे कुएं और थे। बड़े कुएं में पानी बहुत था। बड़े कुएं ने छोटे कुएं को भर दिया। बड़ा कुआं खाली हो गया। उन दोनों छोटे कुएं ने बड़े कुएं को नहीं भरा। भीम वहां से चला गया। शनिदेव ने पूछा, तुमने वहां क्या देखा? भीम ने जो देखा बता दिया, लेकिन उसका अर्थ क्या था वो नहीं बता पाया। फिर अर्जुन आया। फिर अर्जुन ने महल देखा। उसने देखा बहुत अच्छी फसल खड़ी हुई है। गेहूं के पेड़ पर बाजरा और बाजरे के पेड़ पर मक्की लगी हुई है। अर्जुन कुछ समझ नहीं पाया। वह शनिदेव के पास आ गया और सारी कहानी सुना दी। शनिदेव ने पूछा, इसका क्या अर्थ है? अर्जुन को बताना नहीं आया। शनिदेव ने उसको भी कैद में डाल दिया। फिर नकुल आया। उसने भी महल देखा। उसने देखा एक गाय अपनी बछिया को दूध पी रही है। फिर सहदेव आया। सहदेव ने महल देखा। उसने देखा वहां एक बड़ी सी सोने की शिला थी जो चांदी के सिक्के पर टिकी थी और गिर भी नहीं रही थी, हिल भी नहीं रही थी। फिर सहदेव भी वहां से चला गया। फिर शनिदेव ने पूछा कि तुमने वहां क्या देखा? सहदेव ने बताया कि अंदर एक सोने की शिला थी जो चांदी के सिक्के पर थी। शनिदेव ने उसको भी कैद में डाल दिया। जब चारों भाई नहीं आए तो युधिष्ठिर उन्हें खोजने के लिए चल पड़े। उन्होंने देखा कि चारों भाई कैद में हैं। भीम से पूछा कि तुमने वहां क्या देखा? भीम ने कहा कि बड़े कुएं ने दो छोटे कुएं भर दिए, लेकिन छोटे कुओं ने बड़ा कुआं नहीं भरा। युधिष्ठिर ने कहा, कलयुग में ऐसा ही होगा कि एक बाप दो छोटे बच्चों का पेट भर देगा, लेकिन दोनों बच्चे एक बाप का पेट नहीं भर सकते। फिर अर्जुन से पूछा। अर्जुन ने बताया कि उसने बाजरे के पेड़ पर मक्का और मक्के के पेड़ पर बाजरे को देखा। युधिष्ठिर ने बताया कि कलयुग में ब्राह्मण के लड़के के साथ शूद्र की लड़की विवाह करेगी। इस तरह वंश परिवर्तन हो जाएगा। अर्जुन आजाद हो गया। फिर नकुल से पूछा, तुमने क्या देखा? नकुल ने बताया कि एक बड़ी गाय छोटी बच्चिया का दूध पी रही थी। युधिष्ठिर ने कहा, कलयुग में ऐसा ही होगा कि माँ लड़की के घर पर रहेगी। यह सुनकर नकुल आजाद हो गया।
फिर सहदेव से पूछा कि तुमने क्या देखा? सहदेव ने बताया कि चांदी के सिक्के पर सोने की शिला रखी थी, जो ना ही हिल रही है, ना ही गिर रही है। युधिष्ठिर ने कहा कि कलयुग में पाप धर्म को दबाता रहेगा, लेकिन धर्म जीवित रहेगा। फिर शनिदेव ने सहदेव को भी आज़ाद कर दिया और अपना परिचय दिया कि मैं शनिदेव हूँ और तुम्हारी परीक्षा ले रहा था।